नमस्कार दोस्तों, easy education for exam two channel से मैं अभिषेक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको संस्कृत का पाठ्यक्रम, जो टेट का पाठ्यक्रम है, उसमें जो टॉपिक है घर परिवार सदस्यों के नाम, घर परिवार पशु पक्षियों घरेलू उपयोग की वस्तुओं के नाम संस्कृत में, इसको मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी और भी संस्कृत की वीडियो देखने के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के मेरी सारी वीडियो देख सकते हैं ना, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसका कोई भी चार्ज नहीं है, ठीक है। तो <clears throat> देखिए, ये वीडियो मैं आपको बना रहा हूँ। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine six five one six seven five two one nine. मेरे व्हाट्सअप नंबर पे आप जुड़ सकते हैं, अपने कमेंट अपने सुझाव मुझे दे सकते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। तो आइए हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। घर परिवार परिवेश पशु पक्षियों घरेलू उपयोग की वस्तुओं के संस्कृत नामों से परिचय। घर एवं घरेलू वस्तुओं के नाम संस्कृत में। सबसे पहले तो देखिए घर, जो घर है, घर को संस्कृत में क्या कहते हैं? तो घर को संस्कृत में गृहम बोलते हैं। गृहम मतलब घर होता है, ठीक है। दिया सलाई को क्या बोलेंगे? दिया सलाई को अग्निपेटिका बोलेंगे। कुर्सी को संस्कृत में क्या बोलते हैं? तो आसंदिका बोलते हैं। चटाई को क्या बोलते हैं? कटह बोलते हैं। गद्दा को संस्कृत में क्या बोलते हैं? तो गद्दा को संस्कृत में आतरणम बोलते हैं। कैंची को क्या बोलते हैं? तो करतरी बोलते हैं। अलमारी को क्या बोलते हैं? कपाटिका बोलते हैं। कंघी को क्या बोलते हैं? कंघतम। घड़ी को क्या बोलते हैं? घटिका बोलते हैं संस्कृत में। चूल्हा का जो संस्कृत है वो है चुल्लिका। चाकू का संस्कृत है छुरिका। घड़ा का संस्कृत है घटा, ठीक है। उसके बाद देखिए झाड़ू, झाड़ू का जो संस्कृत है वो है सम्मार्जनी। मच्छरदानी का जो संस्कृत है वो है मसक जालम, ठीक है। बिस्तर का जो संस्कृत है वो है बिस्टरह। बल्ब का संस्कृत है विद्युत दीपः। खिड़की का संस्कृत है वातायनम। शीशा का संस्कृत है दर्पणम। साबुन का संस्कृत है फेनिलह। मेज का संस्कृत शब्द है फलम, फलकम, सॉरी फलकम, फलकम मतलब मेज होता है। ट्यूबलाइट को संस्कृत में बोलेंगे दंडदीप। टूथपेस्ट को, टूथपेस्ट को बोलेंगे दंतफेन। चश्मा या ऐनक को बोलेंगे उपनेत्रम। ताला को बोलेंगे तालकम, ठीक है। तो ये कुछ नाम है। उसके बाद देखिए परिवार के सदस्यों एवं रिश्तेदारों के नाम। अग्रज यानी बड़ा भाई जो है उसको हम संस्कृत में अग्रज बोलेंगे। छोटे भाई को अनुज बोलेंगे। बड़ी बहन को अग्रजा बोलेंगे ना। पुत्र को आत्मजः बोलते हैं संस्कृत में। पुत्री को संस्कृत में आत्मजा बोलते हैं और पिता को संस्कृत में जनकः बोलते हैं। ससुर को संस्कृत में श्वसुरः बोलते हैं। सासू को संस्कृत में श्वश्रुः बोलते हैं। साली को श्यालः बोलते हैं। मामी को मातुलानी बोलते हैं। मामा को मातुलः बोलते हैं। भांजा को भाग्नेय बोलते हैं संस्कृत में, ठीक है।
उसके बाद देखिए, चाची को संस्कृत में क्या बोलते हैं? प्रतिज्ञा बोलते हैं। माता को क्या बोलते हैं? जननी बोलते हैं। पत्नी को संस्कृत में क्या बोलते हैं? जाया बोलते हैं। दादा को संस्कृत में क्या बोलते हैं? पितामह। दादी को पितामही। परदादा को प्रपितामह, परदादी को प्रपितामही। भागने यानी भांजी, भांजी को भागनेई बोलते हैं। भाई को भ्राता बोलते हैं। भाभी को क्या बोलते हैं? भातृजाया बोलते हैं। बहन को संस्कृत में भगनी बोलते हैं। पोती को पौत्री बोलते हैं ना, ये सब संस्कृत नाम है। पोता, पोता हिंदी है और पौत्र जो है वो संस्कृत है। चाचा को संस्कृत में पितृव्य बोलते हैं, ठीक है। तो ये कुछ रिश्तेदारों के नाम हैं जो कि टेट की परीक्षा में आपसे पूछे ही पूछे जाते हैं। टेट की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है ये TET Special वीडियो है टेट की परीक्षा वालों के लिए, ठीक है। पशुओं के नाम संस्कृत में देखिए, बकरा को संस्कृत में अजय कहते हैं, घोड़ा को अश्व कहते हैं, कछुआ को कुर्मा कहते हैं, हाथी को गजा बोलते हैं, गाय को गौह बोलते हैं, गधा को गदर्भा बोलते हैं, नेवला को नकुला बोलते हैं, भैंस को महिषा बोलते हैं, चूहा को मुस्का बोलते हैं, हिरन को मृगा बोलते हैं, सुअर को वराह बोलते हैं, भालू को भल्लुका बोलते हैं, बैल को वृषभ बोलते हैं, बाघ को व्याघ्र बोलते हैं, बिल्ली को मार्जारा बोलते हैं और बंदर को बानरा बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए पक्षियों के नाम संस्कृत में, कौवा को संस्कृत में वायसा बोलते हैं और काकह भी बोलते हैं। वगुला को वकह बोलते हैं, गौरैया को चटका बोलते हैं, कबूतर को कपोता बोलते हैं, कोयल को पिकह बोलते हैं, मोर को मयूरह बोलते हैं, तोता को शुकह बोलते हैं, हंस को हंसह बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए उल्लू को उलूकह बोलते हैं, गिद्ध को गृध बोलते हैं, गरुड़ को शयन बोलते हैं, बत्तख को वर्तकह बोलते हैं। उसके बाद और भी देखिए यहाँ पे हिंदी नाम संस्कृत नाम, सारस को संस्कृत में सारसा कहते हैं, पपीहा को चातका कहते हैं, चकोर को चकोरा कहते हैं, मुर्गा को कुकुटा कहते हैं, मैना को सारिकाह बोलते हैं, चील को आता ताई बोलते हैं, राम चिरैया को मीनरंगा बोलते हैं, टिटिरी को टिटभी बोलते हैं, कठफोड़वा को दरवाघाटा बोलते हैं, शुतुरमुर्ग को उष्ट्र पक्षी बोलते हैं, ठीक है। चकता यानी चक्रवाकह, जो चाकत चकता होते हैं, ठीक है। उसके बाद नीलकंठ को नीलकंठा बोलते हैं, कौवा को काका भी बोलते हैं संस्कृत में, ठीक है। बुलबुल को कलापी बोलते हैं, खंजन पक्षी को खंजना बोलते हैं, मधुमक्खी को मधुपा बोलते हैं, कोयल को कोकिला बोलते हैं, तीतर को ती, तीतिरह बोलते हैं, चकता को चक्रवाकह बोलते हैं, भौरा को षष्ठपद बोलते हैं, मुर्गी को कुक्कुटी बोलते हैं, ठीक है। चकता को चक्रवाक भी बोलते हैं, चमगादड़ को जातुका बोलते हैं। परिवेश एवं कुछ अन्य व्यवहारिक वस्तुएं देखिए, अंकनी यानी पेंसिल जो होती है, जो पेंसिल से हम लोग लिखते हैं उसको हम अंकनी बोलते हैं संस्कृत में। दुकान को आपड़ह बोलते हैं, दुकानदार को आपड़िका बोलते हैं, रुमाल को करवस्त्रम बोलते हैं, हलवाई को कांदविकह बोलते हैं, पहाड़ा को गुड़नम बोलते हैं, डाकिया को पत्रवाहक बोलते हैं, कमीज को युतकम बोलते हैं, शाल को रांग रांगकवम बोलते हैं, रांगकवम बोलते हैं, फूलवाड़ी को पुष्प वाटिका बोलते हैं, कॉपी को पुस्तिका बोलते हैं, चप्पल को पादरक्षा बोलते हैं, दीपक को सॉरी दीमक दीमक को पुत्तिका बोलते हैं और पैंट को अरुकम बोलते हैं संस्कृत में, ठीक है। उसके बाद देखिए लिफाफा को पिहित पत्रम बोलते हैं और पैंट को आप्रपदीनम भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये थे कुछ वस्तुओं के संस्कृत में नाम। और भी देखिए अभी यहाँ पर हैं ना, ठीक है। तो ये थे संस्कृत में कुछ वस्तुओं के नाम। और भी देखिए यहाँ पर कुछ मैं आपको बता रहा हूँ इसके अलावा जो कि टेट की परीक्षा में पूछे ही पूछे जाते हैं यहाँ से। देखिए माता को अम्बा, माता जननी अम्बा कहते हैं, ठीक है। पिता को कहते हैं पिता कहते हैं, जनका कहते हैं, ताता कहते हैं। दादा कहते हैं पितामह, परदादा को प्रपितामह, परदादी को प्रपितामही, दादी को पितामही, नाना को मातामह, नानी को मातामही, परनाना को प्रमातामह, परनानी को प्रमातामही, अतिथि को अतिथि बोलते हैं या अभ्यागत भी बोलते हैं, भाई को भ्राता बोलते हैं, सगा भाई सहोदरा बोलते हैं, ठीक है। बड़ा भाई को संस्कृत में अग्रजा बोलते हैं, छोटा भाई को अनुजा बोलते हैं, भांजा को भाग्नेय बोलते हैं, भांजी को भागिनेयी बोलते हैं, ममेरा भाई को मातुल पुत्र या मातुलेय बोलते हैं, फुफेरा भाई को पैतृस्वसीय, पैतृस्वसीय या पैतृस्वसेन सॉरी पैतृस्वसेव बोलते हैं, चचेरा भाई को पितृभ्य, पितृभ्य पुत्र या पितृव्यज बोलते हैं, मौसेरा भाई को मातृस्वसीय, मातृस्वसीय बोलते हैं, ठीक है। सौतेला भाई को विमातृजा बोलते हैं, बहन को भगनी बोलते हैं, स्वसा बोलते हैं, सोदर्या बोलते हैं, ठीक है। बड़ी बहन को अग्रजा न अत्तिका, ठीक है। छोटी बहन को अनुजा बोलते हैं, सगी बहन को सहोदरा बोलते हैं, दोस्त को सखा, मित्र, साथी, सुहृदय, वयस्य ये बोलते हैं, वयस्य, ठीक है। प्रेमिका को उपपत्नी, यार को उपपति, प्रेमी, यार, जार, ठीक है। सहेली को आली, वयस्या, सखी, सहचरी, नौकर को सेवक, परिचारक, भृव्य, ठीक है। नौकरानी को सेविका, परिचारिका, भृव्या, पुत्र को आत्मज बोलते हैं संस्कृत में। उसके बाद देखिए कुछ और शब्द हैं यहाँ पर हिंदी और संस्कृत। मालिक को संस्कृत में स्वामी बोलते हैं, मर्द को पुरुष बोलते हैं, आदमी को मनुष्य, नर, मानव बोलते हैं। माता को मातृजातीय बोलते हैं। महिला को ललना, नारी, स्त्री बोलते हैं संस्कृत में। औरत को महिला बोलते हैं। जवान स्त्री युवती, युवती बोलते हैं। कामेच्छु स्त्री कामुकी, ठीक है। प्रेमी से मिलने वाली स्त्री अभिसारिका। पति को बोलते हैं पति, भर्ता, दरह। पत्नी को अर्धांगिनी, भार्या, जाया। चाचा को पितृभ्य, तातकः, ठीक है। बड़े पापा को प्रतातः, ज्येष्ठ तातः, ठीक है। बड़ी अम्मा को ज्येष्ठ, ज्येष्ठाम्बा, प्राम्बा, अम्बाला, ठीक है। मामा को मातुलः, मामी को मातुली, मातुलानी। फूफा को पितृस्व, प्रतिस्व श्रीपति, बुआ को प्रतिस्वसा, मौसा को मातृ स्वश्रीपति, सास को श्वश्रु, ससुर को ससुर, ननद को ननाद्रि, भतीजी को भात्रीजा, भतीजा को भात्रीजः। जिसका पति मर गया हो उसको मृत भर्तिका कहते हैं। जिसकी पत्नी मर गई हो विधु, विधुरा होता है। जिसका पति जीवित हो सपत्नीका उसको बोलते हैं। स्वयं पति चुनने वाली स्वयंवरा, सुहागिन स्त्री सौभाग्यवती, पतिव्रता स्त्री साध्वी, सचरित, सचरित्रा और पुत्री को आत्मजा बोलते हैं। तो ये थे संस्कृत में कुछ नाम जो कि आपके TET की परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों आपसे बता दूं, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है, तो ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।